यू टर्न करती हुई वापस जाती हुई दिखाई देगी आपको। ये तो ये वो जगह है जो बिहड़ी इलाके की जगह मानी जाती है। और इसके साथ साथ हम आपको बता दें कि जिस तरह से भारतीय राजनीति में 2024 का चुनाव है, यहाँ पर मैनपुरी लोकसभा भी लगती है और उसके साथ साथ इटावा लोकसभा भी। मैनपुरी लोकसभा को लेकर समाजवादी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी और बहुजन समाज पार्टी पूरी ताकत लगाए है। आज भी ऐसा ही हुआ, जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी प्रोग्राम पांच तारीख को लगाया जा रहा है मैनपुरी के जसवंत नगर विधानसभा में। तीन लोकसभाओं का प्रोग्राम है जिसमें कन्नौज, मैनपुरी और इटावा लोकसभा, मतलब इटावा और मैनपुरी का जिक्र फिर भी है। वहीं भारत समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav अपनी पत्नी डिंपल के लिए पूरी ताकत लगाए हैं। बहुजन समाज पार्टी की मुखिया मायावती जो शिव प्रसाद यादव हैं, वहां उनको लेकर आज एक चुनावी जनसभा करने पहुंची। बेसिक क्या-क्या मुद्दे हैं, क्या-क्या चीजें हैं, चूंकि यहाँ जिस तरह से हाई प्रोफाइल सीट हो गई है मैनपुरी, उसको लेकर हमारे साथ हम आपको पैनल दिखा दें कि तीन लोग हैं हमारे साथ आज के पैनल में। मैं उनसे तारुफ कराता हूं। सामने जो बीच में हैं हमारे साथ वो सचिन यादव हैं, जिला पंचायत सदस्य हैं और उसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी का पक्ष रखेंगे और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं। उनके बाईं ओर हम आपका परिचय कराएं कि राष्ट्रीय सचिव हैं समाजवादी पार्टी के नवीन सक्सेना जी और दाहिनी तरफ हरिशंकर पटेल जी हैं अपना दल से, और जो जिन्हें कहते हैं अपना दल एस। तो आज तीन लोग हमारे साथ हैं और पीछे हमारे दोनों साइड आप देखेंगे जनता जनार्दन है। ये वो जनता है जो जनता सब जानती है और सीधे-सीधे अपने नेताओं से सवाल भी पूछती है। तो इस तरह से हमारे दाहिने और बाएं जिस तरह से पब्लिक भी है और पीछे गेस्ट हैं, तो सबसे पहला मैं, सबसे पहले मैं चलता हूं नवीन सक्सेना जी के पास, चूंकि चुनाव में पहला प्रश्न तो विपक्ष से बनता है, जो विपक्ष लगातार सरकार को घेरती है, तो मुद्दे इस बार क्या है नवीन जी?
इस बार पूरे देश में भ्रष्टाचार, बेरोजगार, इस तरीके के मुद्दे हैं और पूरे 10 वर्ष माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जितना झूठ और फ्रॉड किया है वो जनता उसे जानती है। उसका बदला 2024 के चुनाव में अभी देने वाली है 4 जून को।
अच्छा, जिस तरह से मैनपुरी लोकसभा सीट की बात की जाए, एक तरफ पूरा परिवार लगा हुआ है, akhilesh yadav हैं, अदिति हैं और चाचा शिवपाल यादव भी लगातार जा रहे हैं। बीजेपी सीधे-सीधे कह रही है कि समाजवादी पार्टी को मैनपुरी में इस बार डर लग रहा है, इसलिए पूरा परिवार लगा।
उन्नीस सौ चौरासी में जब रविंद्र सिंह चौहान खड़े थे, तब से लेके आज तक 40 वर्ष तक समाजवादी पार्टी, चाहे वो दलित मजदूर किसान पार्टी के रूप में रही हो, लोकदल के रूप में रही हो, चाहे जनता दल के रूप में रही हो, इनका मैंने ये देखा है, मेरी जो मैनपुरी, चूँकि मैं मैं भी वहाँ का वोटर हूँ, जनता वहाँ चुनाव लड़ती है, वहाँ नेता चुनाव नहीं लड़ते हैं, पूरी जनता मैनपुरी के चुनाव लड़ रही है। मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ ये रेस्पॉन्स मिलता है कि आप घर बैठो आराम से और जगह देखो। मैनपुरी तो तीन चार लाख से मैं पहले भी जिता चुकी हूँ।
राष्ट्रीय राजनीति आप कर रहे हैं समाजवादी पार्टी में, क्या मुद्दे हैं मैनपुरी के और मैनपुरी से लगे हुए इटावा और कन्नौज, चूंकि जिस तरह से इटावा के साथ साथ दोनों साइड में, उत्तरी साइड में जिस तरह से कन्नौज पड़ता है, akhilesh yadav वहां पर लड़ रहे हैं और यहाँ उनकी पत्नी डिम्पल यादव लड़ रही हैं, तो बेसिक मुद्दे क्या हैं इस लैंड के?
इस लैंड के बेसिक मुद्दे तो जो है यहाँ पे बेरोजगारी है और यहाँ पे कोई रोजगार की साधन नहीं है। दूसरा जो है यहाँ का जो बिल्कुल जो युवा है वो बेरोजगार है और यहाँ पे अफरा तफरी का माहौल है। यहाँ कोई इंडस्ट्रीज वगैरह बीजेपी ने दस वर्ष उनकी सरकार रही और लोगों की सरकार रही, किसी ने भी यहाँ कुछ नहीं किया।
लेकिन मैनपुरी के लिए कहा जाता है जैसे समाजवादी पार्टी मुलायम सिंह यादव भी वहां से सांसद रहे और परिवार के लोग सांसद रहे, डेवलपमेंट तो शुरुआत से ही नहीं हुआ होगा। सीधे सीधे बीजेपी का आरोप है कि इस क्षेत्र का अगर अनदेखी की बात करते हैं तो प्रतिनिधित्व तो लगातार आपके द्वारा किया गया वहां।
जब से समाजवादी चूक नाइन्टी सिक्स में मुलायम सिंह यादव रहे, रक्षा मंत्री रहे, तो वहाँ भर्ती बोर्ड खुलवाया, पूरा यहाँ लाइन सफारी बनाया गया, पूरा विकास जो मैनपुरी जिला और इटावा जिला में हुआ हो, चाहे पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट हो, एम्स हो, आपका जो बनाया गया सैफई में, पूरा चारों तरफ कन्नौज मैनपुरी विकास हुआ, उतना विकास नहीं हो पाया जितना जनता को जरूरत।
मतलब मानते हैं क्षेत्र का विकास हुआ जितना नहीं हो सका। तो सीधे सीधे मैं इस पर सीधे भाजपा के जो यहाँ पर हमारे साथ गेस्ट हैं सचिन जी, लोग कहते हैं अभी आपने हाल में ही समाजवादी पार्टी छोड़ी है, बीजेपी ज्वाइन की है। एक समय में आपके लिए कहा जाता था कि समाजवादी पार्टी के लिए आप किसी को छोड़ते नहीं थे, लगातार चाहे भाजपा हो या कोई राजनीतिक दल। अब आप भाजपा के चोला पहनकर बाकायदा वोट मांग रहे हैं, जसवंत नगर में लगातार आपकी तस्वीरें आती हैं, किस तरह से इस चुनाव को देख रही बीजेपी?
इस बार आप देख रहे हैं पूरे देश में आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एक तरफा माहौल है। लोग भ्रष्टाचार से तंग आ गए थे, लोग कांग्रेस की सरकार से इतने परेशान रहे कि डीएलएफ घोटाला हो, टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला हो, कॉमनवेल्थ घोटाला हो, या फिर कई ऐसे घोटाले रहे कि अगर गिनाना शुरू कर दिए जाएं तो रात हो जाएगी, कांग्रेस के घोटाले बंद नहीं हो सकते। वहीं अगर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय akhilesh yadav जी की बात की जाए तो वो पिछले चुनाव में कहते थे कि अब मेरा अनुभव कांग्रेस पार्टी के साथ सही नहीं रहा और अब मैं कभी जीवन में गठबंधन नहीं करूंगा कांग्रेस पार्टी से। और उनकी कथनी और करनी में कितना फर्क रहता है पूरा Uttar Pradesh देख रहा है। दूसरी तरफ आप देखिए कि परिवारवाद इस तरीके से हावी है, एक तरफ राष्ट्रवाद और दूसरी तरफ परिवारवाद, ये लड़ाई पूरे देश में छिड़ चुकी है।
आप देख रहे हैं, चाहे वो बिहार हो, चाहे Uttar Pradesh हो, Uttar Pradesh में अगर यादवों की बात की जाए तो केवल पांच यादवों को टिकट मिली है, वो किस परिवार से हैं ये बताने की जरूरत किसी को नहीं है, सब समझदार हैं। आप देख रहे हैं लगातार, अभी आपने बताया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की बेटी, अखिलेश जी की बेटी प्रचार कर रही हैं और लगातार आप देखिए कि कोई भी उन्हें पूरे Uttar Pradesh में से 80 सीटों में से कोई यादव नहीं मिला, जबकि भारतीय जनता पार्टी ने पूरे देश में 26 टिकटें यादवों को दी हैं। तो आप देखिए कि परिवारवाद का तबका ये कैसे हटाएंगे, कोई मौका नहीं है इनके पास। और रही बात विकास की बात की जाए या पार्टी कैसे आगे बढ़ रही है, भारतीय जनता पार्टी की नीति और नियत बहुत अच्छी है।
नहीं तो डेवलपमेंट की बात कर रही है। मैं अ, सबसे पहले अभी और अ, पहले बात कर लेता हूँ हरिशंकर पटेल जी, आपके सहयोगी पार्टी गठबंधन में है, आपका एनडीए के सहयोगी हैं भाजपा से, आप भी अनुप्रिया पटेल की पार्टी अपना दल एस में है, किस तरह से देख रहे हैं कि डेवलपमेंट तो समाजवादी पार्टी कह रही है कि हमने अपने यहाँ कराया था, इस क्षेत्र का जो मैनपुरी इटावा और कन्नौज जो क्षेत्र है उसमें विकास कराया, भाजपा कहती है हमने लगातार विकास कराया। आप लोग किस तरह से देख रहे हैं और क्या स्ट्रेटजी आगे को लेकर भी है, क्योंकि आगे भी भविष्य में चुनाव होने?
एक्चुअल में विकास जो कराया है इन्होंने, तो विकास वो एक क्षेत्र में हुआ है। सड़कें बनी हैं तो इटावा से सैफई मार्ग ही लगातार बनता रहा, दस बार बना होगा, लेकिन बाकी मार्ग कोई नहीं बने। और सैफई का
सैफई मतलब मैनपुरी वाला तो मार्ग अभी भी बन रहा था, मैं अभी भी देख रहा हूं तो इस सरकार में भी बन रहा है।
हाँ, ये सरकार तो चारों तरफ बना रही है। इसमें माननीय नरेंद्र मोदी जी का सबसे बड़ा हाथ है कि वो देखिए पंद्रह किलोमीटर की दूरी पे कोई ना कोई विकास हो रहा है। इटावा में कई पुलों का निर्माण हुआ, कई चीजें ऐसी हुई, डॉक्टर रामशंकर कठेरिया जी के द्वारा भी काफी विकास के कार्य किए गए, जो बाकी सराहनीय है। उनको देख करके अब नकारने की बात तो झूठ बोलना तो जबान में है आजकल, लेकिन ये सत्यता है। विकास अगर देखेंगे एक नहीं कई तरह के विकास इन्होंने किया।
मतलब आपका कहना है विकास हुआ है।
विकास।
अ, भाई अ, सहयोगी दल हैं, कह रहे हैं विकास हुआ है, लेकिन इन सब के लिए तो हमें जनता जनार्दन तक भी जाना चाहिए। पब्लिक के लोग भी हैं हमारे दोनों साइड में। पहले तो एक व्यापारी खड़े हुए हैं, क्या नाम है आपका?
राहुल गुप्ता।
गुप्ता जी, आप व्यापारी हैं, किस तरह से देख रहे हैं जो वादे दोनों पार्टियां कर रही हैं, उसको किस तरह से देखते हैं?
पार्टियां तो सब अपने हिसाब से बोलती हैं, चूंकि नेता हैं, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस दल में जो आदमी होगा अपनी बात तो कहेगा ही, लेकिन सच्चाई तो हम ही लोग।
इस बार व्यापारी किस तरह से देख रहा है?
व्यापारी बहुत दुखी है, रो रहा है।
व्यापारी दुखी है, क्या किस तरह से दुखी, क्या कारण क्या है?
एक तो मार्केट में जीएसटी का बहुत बड़ा उनके ऊपर प्रभाव है, ऊपर से जो मार्केटिंग इंस्पेक्टर, ड्रग जे इंस्पेक्टर जितने भी घूम रहे हैं सब दलाली और वो सब दुनिया भर का उन पर वो।
ये ये तो आरोप पहले भी सरकारों पे लगाया जाता था, पहले भी ये सब होता था।
पहले सब ऐसा ही होता, लेकिन अब प्रत्यक्ष रूप से प्रमाणित है, अब लोग परेशान हैं, बहुत दुखी हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि व्यापारी वर्ग तो बहुत बहुत परेशान।
व्यापारी परेशान है, ये इनका कहना है व्यापारी परेशान है। आप तो युवा हैं और शायद कुर्ता वुर्ता भी आज पूरे तरह से राजनीति में भी उतर रहे हैं, क्या करते हैं आप?
युवा नेता ही मान लीजिए आप, समाज सेवक हूँ वैसे तो।
अच्छा, युवा नेता है। इस बार मुद्दे क्या हैं?
हमारी उम्र पे हम कुर्ता पहने खड़े हैं तो मुद्दा सबसे बड़ा तो बेरोजगारी ही है है ना?
जी।
दूसरी सबसे बड़ी बात जो हमारे बड़े खड़े हैं, स्टार प्रचारक जी हैं, इन्होंने भी कहा कि कौन सी रोड बनी तो मुझे थोड़ी सी हँसी आई, लेकिन मैंने हंसा नहीं क्योंकि उनका सम्मान थोड़ा बिगड़ जाता।
हाँ। हाँ। जी।
आप सैफई से इटावा की बात कर रहे थे, आपको जानकारी होनी चाहिए करीब पंद्रह से बीस नेशनल हाईवे जो डेवलप हुए हैं वो सपा सरकार में हुए हैं, लेकिन जानकारी नहीं है तो इस बात पे कोई बात नहीं।
हाँ। अच्छा, जानकारी नहीं है।
ठीक है, हाँ बिल्कुल।
मैं उस तरफ भी कुछ लोग हैं, मैं बोलना चाह रहे हैं, मैं उन लोगों के पास आता हूँ। हाँ, क्या नाम है आपका भाई?
मेरा ऋषि यादव।
इस बार मुद्दे क्या हैं यादव जी?
मुद्दे क्या हैं वो सपा सरकार में गुंडई होती है लोगों को परेशान किया जाता है। बीजेपी पार्टी बहुत अच्छी पार्टी है गुंडई बिल्कुल ख़त्म हो गई है।
अच्छा, गुंडई खत्म हो गई है। आप बताओ, क्या नाम है आपका?
विपिन यादव।
विपिन, क्या मुद्दे हैं इस बार?
मुद्दे ये हैं समाजवादी पार्टी सुनो तो पहले मेरी बात।
युवा किस तरह का मुद्दा देख रहा है? हाँ।
समाजवादी पार्टी ने गुंडे पालने का काम किया है चाचा बोल रहे थे अभी मुख्तार अंसारी अतीक अहमद समाजवादी पार्टी ने पालने तो बड़ी
आप बड़ी जगह पे जा रहे हैं, मुझे इस क्षेत्र के बारे में बताओ कि यहाँ के मुद्दे क्या हैं बेसिक,
कुछ नहीं किया समाजवादी पार्टी ने यहाँ पे।
यहाँ के मुद्दे क्या हैं इस चुनाव में?
हम्म?
नहीं, हम पार्टी से छट के अगर हम ये कहें कि मुद्दे आपके हिसाब से क्या हैं,
मुद्दे क्या है यहाँ पे इतना भ्रष्टाचार था जब से सरकार आई भाजपा की तब से सब खत्म हो गया।
सब खत्म हो गया। इनका कहना है कि भाजपा सरकार आई है, सब खत्म हो गया। मैं और लोगों से भी पूछ लेता हूँ। हाँ भाई, क्या नाम है भैया आपका?
प्रवीण कुमार।
प्रवीण भाई, ये बताइए इस बार चुनाव में मुद्दे क्या हैं? जो वोटर बड़ा सुस्त दिख रहा है, पहले दूसरे चरण में मतदान के लिए भी नहीं निकल रहा है। ABP News भी अपील करता है कि पहले मतदान करें। मुद्दे क्या है?
मैंने मतदान में देखा है, उसमें देखा गया है, जो लोगों को मैंने पूछा है दो चरण में जो चुनाव हुए हैं, जो भी यहाँ वहाँ के विभाग के लोग हैं, पुलिस के लोग हैं, उन लोगों से पूछा है, उन्हें यही बताया कि यह समाजवादी पार्टी वहाँ जीत रही है।
अरे आप पार्टी की बात नहीं कर रहे, मुद्दों की बात बताइए। आप मुद्दे क्या करते हैं? आप क्या करते हैं?
है? एज ए टाइम में बेरोजगार हूँ प्रेजेंट टाइम।
अच्छा, बेरोजगार हैं। हाँ। लेकिन मुद्दे क्या है? आप लोग, आपके अपने अपने चीजें होंगी तो मुद्दे तो कुछ होंगे ना। इस बार चुनाव में मुद्दा क्या है?
इस समय जो चुनाव में जो प्रचार हो रहा है बाली बहुत ही साइलेंट प्रकार से हो रहा है और मुद्दे प्रचार में अगर कोई अगर कैंडिडेट अगर मार्केट में अगर उतारना उतारना चाह रहा है।
हाँ, मुझे लग रहा है आप मुद्दा अभी अभी डिसाइड नहीं कर पाए इस बार मुद्दा क्या है। इस बार भैया मुद्दा क्या है? बेरोजगारी हाँ। मुद्दा है। भाई बहुत देर से मुस्कुरा रहे हो, मुद्दा क्या है?
महँगाई का मुद्दा है।
महँगाई का मुद्दा है। क्या करते हैं आप?
किसान है,
अच्छा, किसान है। कितनी खेती है आपकी?
है पाँच छः बीघा।
पाँच छह बीघा है। ओके, तो इस बार आपके हिसाब से महँगाई मुद्दा है। आप बताओ भाई।
जी मेरे हिसाब से जो परिवारवाद चल रहा है समाजवादी पार्टी का वो नहीं होना चाहिए और जितने विकास का कार्य होना चाहिए विकास मेन है इस देश के लिए।
हम्म, लेकिन भाई आपके पड़ोसी कह रहे हैं कि इस बार महँगाई एक मुद्दा है।
देखिए महँगाई कुछ नहीं है महँगाई तो अभी तक चलती आई है हर सरकारें रही हैं सभी में महँगाई बढ़ी है महँगाई से कोई वो नहीं है।
हम्म, महँगाई बढ़ी है। तो ये आपने देखा, ये जनता जनार्दन है, अपनी अपनी बात कह रही है। मैं फिर अपने पैनलिस्ट के पास चलता हूँ।
नवीन भाई, जिस तरह से जनता अपनी अपनी बात कह रही है, कोई महँगाई की बात कर रही है, कोई ये कह रहा है कि इस सरकार में सुरक्षा मिली है। वो यादव लोग भी थे जिसके लिए पीडीए को लेकर समाजवादी पार्टी कहती है पीडीए का ख्याल रखा रहा है, पीडीए मतलब पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक उनके साथ।
देखो, मैं आपको स्पष्ट कर दूं, दस साल से तो इनकी सरकार है और दस साल से जितना रुपया गिरा है, जितना ग्राफ गिरा है, शायद ही पूरे विश्व में किसी देश में गिरा हो।
जी। हाँ।
है तो भाजपा के मैं तिरपन नेता ऐसे गिना सकता हूँ जिनके सब परिवारवाद टोटल, फिर तिरपन अभी गिनती से।
अच्छा। अच्छा।
और जात बात कर रहे डिम्पल यादव की, डिम्पल यादव एक बहुत पढ़ी लिखी बहुत शालीन महिला है और वहाँ कोई परिवारवाद वाली बात नहीं है। अब सुनो सुनो एक मिनट, जयवीर सिंह की लड़का, लड़का की बहू, जयवीर सिंह खुद विधायक, खुद मंत्री, खुद पार्लियामेंट लड़ रहे, परिवारवाद अगर जोड़ोगे, लेकिन ये सब चीज़ें कह के अपनी बार को आप इग्नोर नहीं कर सकते हो।
नहीं, सचिन सचिन का ये कहना है।
आपने जो महंगाई करी है, जो आप जो आप वो लेमन चूस देना चाहते हैं कि साहब हम ये कर देंगे, झूठ बोल रहे हैं, पंद्रह लाख भेज देंगे, आप इन सब चीज़ों में बच नहीं सकते हैं। जो हकीकत है वो आप हैं, सत्ता में आप हैं। आप कह रहे गुंडई होती समाजवादी सरकार में, सरकार है किसकी? आज चैन किसकी खिंच रही, आज बलात्कार किसके हो रहे, आप पता करके देखिए।
भाजपा का कहना है कि ये बहुत ग्राफ तेजी से गिरा है, सुरक्षा और लोगों के अंदर मुख्य मुद्दा।
नहीं, नहीं गिरा। आप रुपया देखो कहाँ पहुँच गया, डीजल कहाँ पहुँच गया, पेट्रोल कहाँ पहुँच गया।
सुरक्षा की बात की जाए, महिलाओं की सुरक्षा की बात,
सुना नहीं नहीं कोई सब आप देख लीजिए, आप वोट देख लीजिए उठा के, आप वोट परसेंटेज बढ़ा है समाजवादी पार्टी का, बाईस में साढ़े उनतालीस परसेंट वोट मिला, हमको कभी इकतीस सैंतीस नहीं मिला। अगर वोट कैसे बढ़ा अगर हमें मान लीजिए नहीं मिलता? और बात स्टेट सरकार की ही नहीं, दिल्ली सरकार, दिल्ली में तो हमारी कभी सरकार नहीं रही, समाजवादी पार्टी कौन ले जा रहा
लेकिन आपके गठबंधन की सरकारें तो रही हैं। इससे पहले जब यूपीए की सरकार थी तो उसमें समाजवादी पार्टी का पहले तो प्रत्यक्ष भी शामिल रही।
है? एक प्रमाण दो, एक घोटाला बता दो, राजनीति छोड़ दो, एक घोटाला बना दो। नेताजी और रक्षा मंत्री रहे हैं, उस वक्त हमारी सरकार रही सम्मिलित, देवगौड़ा प्रधानमंत्री रहे, उसके बाद आई के गुजराल रहे, उसमें एक एक घोटाला बता दो। और अभी सरकार जनने दो। अभी
मनमोहन सरकार को लेकर घेर रही है कि मनमोहन की सरकार में बहुत घोटाले हुए थे।
नहीं, मनमोहन सरकार मेरी सरकार तो नहीं थी, फिर भी इनसे बेटर थी।
अच्छा, क्या क्या कहना है आपका जिस तरह से
हाँ, इनसे।
मनमोहन सिंह जी की सरकार में शायद पता नहीं होगा, जानकारी मैं बता दूं जानकारी के लिए कि मनमोहन जी की सरकार गठबंधन की सरकार थी और गठबंधन के साथ उसी सरकार में, यूपीए की सरकार में समाजवादी पार्टी के कई कई सांसद थे, लगभग तेईस सांसद थे और उनमें उन्हीं के वजह से वो सरकार चली और उसी सरकार में टू जी स्पेक्ट्रम जैसा बहुत बड़ा घोटाला हुआ जिससे आम गरीब किसान,
नवीन जी कह रहे हैं? हाँ। हम्म, हम्म, रुपया गिरने की बात भी कह रहे हैं आपके विरोधी नेता।
देखिए लगातार आप देख रहे हैं कि जब से प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी बने हैं, आपने देखा होगा कि कई वर्षों तक, दो तीन वर्षों तक कोरोना रहा। इस देश ने कोरोना जैसी महामारी को झेला और कई ऐसे आर्थिक संकट भी आए जिन्हें पूरा देश देख रहा है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री ने इन सब का बड़ी मेहनत के साथ बड़ी शानदार तरीके से सामना किया और आम जनता का, गरीबों का विशेष तौर पर ख्याल रखा है। जैसे आप देख रहे हो आज कोई भी व्यक्ति भूखा पेट नहीं सो रहा है।
भूखा पेट नहीं सोता है। नवीन भाई, मैं आपके ही पास आ जाता हूँ। इनका कहना है कि कोरोना काल में भी आ, सरकार ने काम किया और लगातार दस साल डेवलपमेंट हुआ और देश का नाम बढ़ा।
जब राजा जो है गलत होता है तो प्रजा को संकट मिलता है, पर कोरोना काल उनके सामने आया, इस सब ये भी प्रमाण मिल रहा है कि राजा क्या था, पहली बात। दूसरी बात, जो खाना अगर हम आप किसी को खैरात में खिलाना शुरू कर देंगे उसके हाथ पर टूट जाएंगे। ये मोदी जी खुद कहते थे, उनकी उसमें स्लोगन में हम आपको भेज देंगे, वो ये कहते थे कि किसी को जो है मुफ्त में मत दो, और यही मुफ्त में देके पूरे भारत को जो है एट्टी परसेंट जनता को बिल्कुल जो है बेपार कर रहे हैं।
लेकिन जिस तरह से कहना है कि बहुत सारे दलों को साथ लेकर जब आपकी सरकार केंद्र में रही तो बहुत सारा भ्रष्टाचार भी रहा।
आप पत्रकार मुझसे ज़्यादा मत जानते हैं, मनमोहन सिंह गवर्नमेंट में हम लोगों ने बाहर से समर्थन दिया, अंदर से समर्थन नहीं दिया।
तो जहाँ गठबंधन बहुत सारे लोगों की बात कर रहे हैं, उसको किस तरह से देख रहे हैं?
नहीं, जो अब जो अमित वो उनकी बात मनमोहन सिंह गवर्नमेंट वाली बात चल रही थी, वो मैं ये कह रहा था आपसे कि उसमें हमारी समाजवादी पार्टी बाहर समर्थन था, मेरे बाईस एमपी थे और बाहर समर्थन था, ठीक है।
जी।
तो मैं, मैं, मैं मेरी सरकार जब भी रहेगी, मेरा मेरा मंत्री उसमें कैबिनेट बैठेगा, कोई गलत पास नहीं होगा। समाजवादी पार्टी बहुत अच्छी थी, अच्छी है और आगे भी अच्छी रहेगी। और मुझे तो ये लग रहा है बिल्कुल बहुत ज़्यादा जो कुछ गलतियां आ गई थी वो भी सफाई होती जा रही है, लोग हट रहे हैं पार्टी से।
बीजेपी कहती है कि पिछली बार जो डिंपल यादव जीती उसके पीछे श्रद्धांजलि सभी के साथ थी, तो इस बार चुनाव असली में है और इस बार जनता समाजवादी पार्टी का गुरूर खत्म कर दी।
हम्म, हम्म। नवासी में उदय प्रताप जीते, इक्यानवे में फिर उदय प्रताप जी सपा जीती, छियानवे में फिर सपा जीती, नाइन्टी एट में फिर सपा जीती, नाइन्टी नाइन में फिर सपा जीती, दो हज़ार चार में फिर सपा जीती, दो हज़ार चार में दो इलेक्शन और हुए उसके बाद उसमें भी सपा जीती, दो हज़ार नौ में भी सपा जीती, चौदह में फिर सपा जीती, चौदह में फिर उपचुनाव हुआ फिर सपा जीती, उन्नीस में फिर सपा जीती और फिर उपचुनाव हुआ फिर सपा जीती, तेरह बार जीत चुकी। कब तक श्रद्धांजलि मानोगे?
ये जो दुर्ग है, ये दुर्ग है, इस दुर्ग को तोड़ने के लिए बीजेपी पूरी, मतलब प्रधानमंत्री का भी कार्यक्रम लग रहा है,
हाँ, तो फिर तोड़ना नहीं, नहीं प्रधानमंत्री नहीं, अंतरराष्ट्रीय प्रधानमंत्री प्रधान लग गया है, उससे और लोग नाराज है, जान जाएंगे कि जो लोग आ रहे हैं हमारे घर को खत्म करने जो लोग आ रहे हैं, वहां से ज्वाला चलती है। ये क्षेत्र कन्नौज और मैनपुरी और इटावा और फिरोजाबाद ये समाजवादी क्षेत्र है, उर्वर जमीन है, गंगा जमुनी सरस्वती क्षेत्र है।
ये समाजवादी क्षेत्र है। मैं इसका जवाब सबसे पहले तो सहयोगी दल से पूछ लेता हूं। बताइए भाई पटेल जी, भाई साहब का कहना है कि बीजेपी काम नहीं कर रही, जमीन पे कुछ नहीं है, इसीलिए लगातार मैनपुरी फतेह होती जा रही है। आप लोग चूंकि सहयोगी दल हैं, आप किस तरह देखते
इस बार जो देखने को मिलेगा वो आश्चर्यचकित करेगा।
जाहिर सी बात है उस समय दूसरा था, जबरदस्ती गुंडे के बल पे, गुंडियाई के बल पे और लोगों को प्रलोभन दे करके पूरी सरकार जुट जाती थी, पूरा घर का कुनबा जुट जाता था। इस बार भी अब बेटी तक उनकी जुट गई है प्रचार में। सिर्फ इसका मतलब है कि वो हार रहे हैं, तब इस वजह से वहां पर बेटी को भी लगा रहे हैं।
नहीं, वो तो कह रहे लगातार हम जीतते ही आते हैं, अब बेटी तो परिवार वो है।
वो अलग चीज है, वो अलग चीज है, जीतते आ रहे हैं, लेकिन अब समय जो है सूरज ढल रहा है, शाम हो चुकी है, इनका भी अस्त हो चुका है सूरज, धीमे धीमे करके जा।
राजनीतिक गर्माहट कैसे आएगी? गर्मी सूरज की ठंडी हो रही है।
नहीं, राजनीतिक गर्माहट तो आ ही चुकी है। सत्य ये है कि यहाँ से वो जब डाउन हो जाएंगे तो राजनीतिक गर्माहट इटावा से ही संदेश देगी। इटावा भी गढ़ था, इटावा में भी पिछले कई वर्षों से तीन लगातार चुनाव जो है भाजपा जीती है। ऐसा नहीं है गढ़ इटावा नहीं था, इटावा की भी सीट जो है लगातार जा चुकी है और इटावा की भी सीट को तो ये छू ही नहीं सकते। जो जिस वो प्रतिशत से जीते थे उससे कई गुना ज्यादा प्रतिशत से बढ़ा करके जीतेंगे इस बार भी डॉक्टर रामशंकर कठेरिया जी।
अच्छा अच्छा, ज्यादा प्रतिशत से जीतेंगे। आप बताएं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी मैनपुरी में चुनाव लड़ रही है, उसमें जनता चुनाव लड़ रही है और दूसरी तरफ कौन लड़ रहा है आपने बता ही चुके हैं, कौन कौन प्रचार करने आ रहा है, कोई घर का सदस्य नहीं बच रहा है। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से लोग परेशान हैं समाजवादी पार्टी के और मोदी जी की आंधी किस तरह से देश विदेश में आ है।
अच्छा, ये आपका कहना है, मैं थोड़ा सा जनता से इसी बात पे पूछ लूं, आप बताएं कुछ कहना चाह रहे हैं।
क्या कहें, इटावा, मैनपुरी, औरैया, कन्नौज, यहाँ कुछ था ही नहीं। जब नेताजी ने ही सब संभाला और यहाँ जितना ही विकास है सब नेता, मुद्दा ही मुद्दा यही है, बेरोजगारी का ही मुद्दा है।
चुनाव में मुद्दे बताइए, इस बार चुनाव में मुद्दे क्या है?
आदमी परेशान है, रो रहा है, घर रोटी खाने को नहीं मिल रही है। और जो आ, हम लोग टैक्स देते हैं, सब देते हैं, और जो इसका आ, ये सब जो है बांट, हाँ, निपुंसक बना रहे हैं सब।
ये आप बताओ, आप बताइए।
पहले तो मैं सचिन भैया की बात पे आता हूँ, हमारे बड़े भाई जैसे हैं। भैया ने कहा कि कोविड में क्या हुआ, तो मैं बता दूं, कोविड में कोविशील्ड के नाम से जो वैक्सीन निकाली गई उस पर पूरी 200 करोड़ रुपए की लूट हुई, पूरी 200 करोड़ रुपए की लूट, एक आध रुपए की नहीं।
जी।
और वो पूरी लूट हो गया बॉन्ड के जरिए भाजपा के खाते में गई। ठीक, कोविड कोविशील्ड जो वैक्सीन थी उसको परमिशन नहीं थी लगने की, जबरदस्ती नहीं सुन लीजिए आप, बात पूरी हो जाने दीजिए, आप भाजपा से मिले तो नहीं है, तो हमारी बात पूरी हो जाने दीजिए।
लेकिन सरकार कह रही है कि लोगों की जान बचाइए।
जब वो उनकी वैक्सीन चली गई तो आप इस बात को अंदाज लगा लीजिए, परमिशन ना होते हुए पर लग दी गई। ठीक, 200 करोड़ रुपए वो चलेगी। फिर भैया पे आते हैं, उन्होंने कहा कि उनकी घर के नातिन और वो बेटी वगैरह सब लगे हुए हैं, उनको पसंद कर रहे हैं लोग, आपको नहीं कर रहे तो क्या करा जाए बताओ हमें। एक एक आदमी कोई जा रहा है उसको लोग पसंद कर रहे हैं, आपको नहीं कर रहे भाई तो क्या करा जाए। उनकी नातिन जा रही तब भी दो हजार लोग खड़े हो रहे हैं।
नहीं, मैं ताकत ताकत भी ताकत मैंने शुरुआत भी इसी बात से की थी, आप युवा राजनीति कर रहे हो कि जिस तरह से सभी लोग लगे हैं, भाजपा के भी लोग सब लगे हैं, प्रधानमंत्री से लेकर नीचे तक सारे लोग, प्रधानमंत्री का भी प्रोग्राम लग गया है,
जी हाँ, कौन भाजपा सब कौन लगे? प्रधानमंत्री प्रोग्राम अब आना पड़ेगा, मैनपुरी बड़ा क्षेत्र है, आना पड़ेगा, आना पड़ेगा, लेकिन फिर भी होगा कुछ नहीं, आना पड़ेगा।
अमित शाह का भी लग गया। नहीं, कहीं सपा के चूर कमजोर तो नहीं है?
सपा अगर कमजोर होती प्रधानमंत्री क्यों आते हैं?
अच्छा, लेकिन आपका भी तो पूरा परिवार लग गया, अपनी जो पुराना दुर्ग जो गिनाया जा रहा था, आपके समाजवादी पार्टी के नेता कह रहे हैं कि हम लगातार जीतते आ रहे हैं।
सपा नहीं नहीं, हमारे परिवार जो बता रहे थे वहाँ पे अदिति जी का बता रहे थे, वो लोग अपनी इच्छा से समाज सेवा में उतर रहे हैं। जिसकी इच्छा आज के युवा के, हम नहीं पहने हुए कुर्ता पजामा, जिसकी इच्छा हो वो उतरे। भाई किसी को मना किया गया, युवा उतरेगा, समाज में पढ़ा लिखा उतरेगा, वो लंदन से पढ़ लिख के आई हैं, अगर वो अच्छी अपनी ग्रेजुएशन को छोड़कर अगर समाज में उतर रही हैं तो उसका कुछ अच्छा ही कारण होगा, समाज के लिए ही हितकारी होगा वो, है ना।
अच्छा, समाज के लिए हितकारी हो। आप बताओ बेसिक मुद्दे क्या है इस बार और किस तरह से चुनाव देख रहे हैं?
देखिए, पूरी तरीके से हताश निराश हो चुकी है समाजवादी पार्टी मैनपुरी से, इसलिए पूरे परिवार को एक साथ जोड़कर सभी प्रचार में लगे हुए हैं।
हम्म,
पूरी तरीके से अपना किला बचाना चाह रहे हैं, लेकिन किला बचने वाला नहीं है।
किला बचने वाला नहीं है। भैया क्या स्थिति इस बार मैनपुरी में और आसपास?
डिम्पल जीतेंगे।
अच्छा, आप बताओ भाई।
मेरे हिसाब से इस बार डिम्पल जी की
नहीं, इस बार क्या पिछली बार ही डिम्पल यादव विधायक सांसद थी?
पिछली बार से इस बार बहुत अच्छी जीत हो गई। जिस बार से लोग कह रहे हैं पूरा परिवार उतरा है, ये तो पूरा परिवार देखो कोई आदमी कोई वर्किंग करता है, जैसे मैं भी वर्किंग करता हूँ, जैसे मैं लोगों को समाज सेवा में वर्किंग करता हूँ तो मेरे पूरे यानी परिवार पूरा मेरी मदद करता है, इसी प्रकार से वो भी समाज सेवा कार्य है।
अच्छा, पूरी परिवार मदद करता है, जनता जनार्दन का कहना है परिवार मदद करता है। आप बताओ भैया, खुद बहुत देर से मोबाइल चला रहे थे, क्या सूटी करते रहोगे कि मुद्दे के बारे में बताओगे?
नहीं नहीं मैं तब से मुद्दे के बारे में ही सोच रहा था। भैया ने मुझसे अ, मैं अभी पढ़ रहा हूँ मैं अपनी ग्रेजुएशन कर रहा हूँ।
क्या करते हैं आप? अच्छा,
भैया ने मुझसे भैया ने अभी बताया कि जब समाजवादी पार्टी यहाँ पे थी तब यहाँ पे टोटल 18 से 20 नेशनल हाईवे थे।
हाँ,
अभी मैं भैया से पूछ सकता हूँ कि अभी प्रेजेंट में कितने आप बता सकते हैं? बताइए।
नहीं नहीं, गाजियाबाद से मेरठ, मेरठ से मुजफ्फरनगर,
आप अपने बता दो।
नंबर नंबर नंबर।
ऐसे एक्चुअल नंबर आप कैसे बता सकता हूँ? मैं डाटा थोड़ी नहीं, गूगल थोड़ी नहीं,
अच्छा, इस बार मुद्दे क्या हैं आपके हिसाब से?
नहीं नहीं इस बार मुद्दे यही है कि जो मेन अभी जितना काम हो रहा है अभी वही कंटिन्यू होना चाहिए। अभी कोई भी काम जब होता है डेवलपमेंट होता है।
आपके हिसाब से ये दोनों जो ताल, ताल ठोके हैं समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी, बेसिक मुद्दों की बात हो रही है?
हाँ बेसिक मुद्दे ही अभी हर पार्टी को डेवलपमेंट के लिए टाइम लगता है। अभी दस साल हुए हैं काफ़ी डेवलपमेंट हुआ है अभी आगे टाइम पे भी आएगी और डेवलपमेंट और बढ़ेगा। एंड जितना मैं कह सकता हूँ मैं खुद मतलब अभी के डेवलपमेंट से काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ।
सेटिस्फाइड है, मतलब आप युवा हैं, आप सेटिस्फाइड है। आप किस तरह से देख रहे हैं चुनाव?
चुनाव में यही है कि सर अभी इतनी बेरोज़गारी हो चुकी है। अभी आप देखिए कि अभी कुछ दिन पहले हमारी जो पुलिस की वैकेंसी निकली थी, उसमें क्या हुआ, वो भी रद्द कर दी गई बिल्कुल ही। एक वैकेंसी इसमें निकल निकल पाई, एक वैकेंसी हो किसी की भी। इसलिए यंग आप देखिए यूथ है जो जितना भी, वो बिल्कुल बेरोज़गार हो चुका है।
यूथ बेरोजगार हो चुका है, ये तो जनता जनार्दन कह रही है। मैं फाइनल पे आ जाता हूं, तो अब सब सब फाइनल आपसे बात करेंगे। सचिन जी, किस तरह से क्या क्या मुद्दे, जैसे जनता जनार्दन कह रही है कि बेरोजगारी मुद्दा है, ये मुद्दा है, आप लोग किस तरह से मैनपुरी और आसपास को इस बार मुद्दे देख रहे हैं?
देखिए, जनता का सेवक इस बार अगर कोई देश में है, सब पूरा देश और दुनिया देख रही है आदरणीय मोदी जी की तरफ।
अच्छा,
बड़ी नजरें, बड़ी निगाहें भरी नजरों से, उम्मीद भरी नजरों से देश देख रहा है कि इस बार नरेंद्र मोदी जी को फिर से देश का प्रधानमंत्री बनाना है।
देश का प्रधानमंत्री, आप भी सहयोगी हैं, आप किस तरह से इस बार देख रहे हैं?
एक्चुअल में जो नरेंद्र मोदी जी ने कार्य किए हैं, सबसे पहला कार्य रूस और यूक्रेन का युद्ध जो चल रहा था उसे रुकवा करके चालीस हजार युवाओं को जो भारत के थे उन्हें तो लेकर के आए और भारत का झंडा लेकर के और भी देशों के युवा निकले। इससे बड़ा काम कौन कर सकता है विश्व में?
अच्छा, इससे बड़ा काम कौन कर सकता है? तो ये देखा नवीन जी, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी अपनी जीत के दावे कर रही है, सहयोगी दल भी कह रहे हैं कि अंतरराष्ट्रीय लेवल पर काम हुआ है और उसको देश दुनिया ने देखा। Final comment.
जनता के हिसाब से कोई काम नहीं हुआ। इनको धर्मों में अनुवाद फैलाना, वैमनस्यता पैदा करना और 10 साल इनके क्रियाकलापों को जनता देख चुकी है। अब इनको कहीं रुकने वाला मामला नहीं, जो दो सौ पार नहीं है मुश्किल से, दो सौ बहत्तर तो बहुत मुश्किल है।
प्रधान गृह मंत्री जी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करके ये बोल चुके हैं कि 400 की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं।
वो अब 400 वाला मुद्दा खत्म कर गए, अब वो मुद्दा शुरू कर दिया मंगलसूत्र। अब मंगलसूत्र में जिन, जिसने अपनी पत्नी को पता नहीं कहाँ कर दिया हो, अपना मंगलसूत्र जो खुद गायब कर दिया हो जिसने अपने पत्नी का,
इस बार जीत कैसे देख रहे हैं फिर?
जीत है ही नहीं, टोटल हार, 400 हार, दिल्ली साफ, टोटल खत्म।
दिल्ली साहब।
दिल्ली।
तो ये देखा आपने, ये जनता जनार्दन है, हर नेता अपने दावे और वादे कर रहा है, लेकिन जिस तरह से लगातार वोट परसेंटेज कम हुआ है, वहीं ABP न्यूज भी ये अपील करता है कि पहले मतदान फिर कोई काम। तो सबसे पहले तो आप सब लोग मतदान के लिए निकलें। नेता और, और जनता, नेताओं तो अपने दावे और वादे करेंगे ही, निर्णय आपको सुनाना है, आपके निर्णय से ही अगली सरकार का तय होना है। अब देखना है कि जनता अपना निर्णय किस ओर सुनाती है। आज के लिए बस इतना ही, आगे फिर हम दिखाएंगे किसी नई चौपाल में और अपने नेताओं का हाल और जनता इस बार किन मुद्दों के साथ अपने नेताओं से पूछेगी सवाल।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।